हेलो स्टुदेंट्स अमीद करना के करोना वेर्स दे चल दे तुसीं करांच रह रहे होंगे ते ठीक ठाक होंगे अपने जो ओनलाइन क्लासेज चल रही हैं ने उनना दे वेच आज दी क्लास चापा अपने सब्जेक्ट शिशोलोजीकल बेसेज ओफ एजुकेशन पेपर एफ टू पैंट वाणठ जिड़ा टॉपीख डिसकस करने जा रहे है ओँव है नैशनल डिवल्मेंट अन एजुकेशन इदे हबाग क्वाद क्कोंसेट इडिकेटरस उफ नैशनल डॉवल्मेंट डिसकस करांगे ते एधा एक पाट रोल अफ एजुकेशन इन नेशन डिवर्मेंट एसे टॉपक दा अपना अगली क्लास मतलग के अगली वीडियो डिसकस करांगे तांकि वीडियो बहुत जादा लंबीना हो जावे है जो ए लेसन प्लैन में तो डिले कीता के अडियो नाडियो लेंग्वेचे जलाइड मेंट सनी नाड के लूज्ट करना लए या से अग गोडन्ह तो संफलियों नूर्मेट वी तरीयो साफ्ट कापी नोट्स दियार कर सकते जावे तुसी नहीं पढ़ सको तुसी नोटबुक ते भी स्टडी उटीने लड़ा स्लाइट्स नो राइट डाउन कर सकते हैं सो अपाँ शुरू कर देया आज जी दी क्लास ते आज दा टॉपिक अपना नेशनल डेवल्मेंट और एड्यूकेशन सो चालने आप अगली स्लाइड वाल ते सब तो पहलना आप डिसकस कर देयां मीनिग सो तो तो ते समने स्लाइड मीनिग वाल ये जड़ी ओखुर लिया नेशनल डेवल्मेंट रेफर्स तूदी हार्मोनियस और ओवराल डेवल्मेंट ओफा कंट्री और नेशन मतलब के जड़ा रस्ट्री विकास हा वो किसे भी देश जा रस्ट्र दरड़ा सरवपक्खी विकास वोची शामल होंदा वा जीदे वच्च अपना समाजिक आर्थिक नैतिक सब्वे अचारक तकनीक की रायनीतिक तेड़ातार में कहेगा वो सारे विकास इदे विच्ची शामल होंदे ने मतलब के हे ओवराल जीड़ा पगल कर दें ओवराल डिवल्मेंट हा किसे कंट्री दी है जीड़ा नेशनल डिवल्मेंट हाईगा जी एदा मीनिंग सी जी अगली नेक्स स्लाइड वल जीदे चापा तू डेफिनेशन ने जडियां ओ डिसकस करांगे फस्ट है जी युनाइटर नेशन डिवल्मेंट इस ग्रोथ प्लस चेंज चेंज इन टर्म इस शोशल एंड कल्चरल एज विल एज एकनोमिक एंड कॉन्टिटिव एज विल एज कॉल्टिटिव कॉम्मी विकास विकास अते तबदीली है तबदीली समाजक अते सब्य अचारक अते आर्थिक दे नालनाड संख्यातमक ते गुनातमक भी है ठीक है जी जी अगली डेफिनेशन अजडी ओ है जी कॉम्मी विकास सारिया नागरिक तागतां दा कॉल प्रवाव है अते एपोतिक मानवी सिरोतां ज्यान अते हुनर वेच वाद्दा करदा है ए पंजाबी वड़े जड़े पंजाबी मीडियम वड़े वच्ची ने ओ लेख सागदा है अगली डेफिनेशन होने डिसकस कीती है ए दो डेफिनेशन से जड़ियां यह अपा डिसकस करके हटे होने जी ते वाद्दे आप अपनी अगली स्लाइड वाल स्कोप एंड इंडिकेटर्स ओफ नेशनल डेवल्मेंट पहला जड़ा पॉइंट है दा हो है शोचल इंडिके एंडिकेटर्स अपनेशन अठिकर उपलेब मेशन मेंट जड़ स्काष बलेब काष्टीर पहल्मेंट, अग जी तेकर ले डेफिनेशन स्वौन बेलमेंट्स, लेफिनेशनाओ वाल स्काष रखिनेशन का इंड इंडिकतरों , इंडोग जेँ जाफिनेशन अव्या जारी ए सामाजिक सूंच्छाँं मुलांकर मुलांगकर कर लाई। एट सिक्टÅ मतलुक्षिया Heिष्ट का गुचे-ट। 21.चिकाशमja. प्याम्नेरथ निश्ट अच्सेट इव जो अबसेव इनूख estásब और उगूटॉटूटूऑठाउ पीज्टूड़ी नगूच्तिष जुलूटुडू अ and last but not the least, intellectual development also. Educated people of the country can think, innovate, and practice new innovations, which can help the country to rise. Education teaches a person about beauty of democracy. It is the education which promotes national as well as international understanding. So it can be said that the education is the foundation stone of development of any nation. No country can make progress without education. सो पंजाब भीच आप पायानों डिसकस कर देंजी एजूकेशन मतलू के सिख्या किसे भी देशदा विकास हो तक संबब नी हो सकदा जदो तक उधे नागरिक का जड़ी वान पड़ होंगी जड़ी सिख्या वा वित्ती समाजिक नहतिक सब्याचार का स्यासी मनों गयानक ते बहुत एक विकास दा अधा आड़ मननेया जानदा नू पड़े लेखे लोग नमियां नमियां करड़ां बरी सोच सक देया नमियां खोजां कर सक देया ते उना था वियास कर सक देया जीदे जा सकदा वा ज़ी कि सिख्या किसी देश दे विकासि दार हों धी यह। ति कोई देश सिख्या षॉट विश नहीं na Vikaas नहीं कर सकदा जो तो अन एज दृग कर शक्क दी अग्ली स्लाइड वाल अपा वाद दियां जी, Economic Development मतलो क्या आर्थिक विकास? Economic Development is defined as an increase in a country's wealth and standard of living. It is usually measured by an increase in the gross domestic product or other measures of aggregate income. For example, a nation can develop economically when it begins to produce more product and increase its overall wealth. Economic Development मतलो क्या आर्थिक विकास? आर्थिक विकास नूँ देश दी संपत्तिय ते जन्दगी ते मैयार्च वाद दे तौर ते अपा परभाश कर साक दियां. इन्हों आम तौर ते जड़े कॉल क्रे लूत पाद हुंदे अपने जिन्हों पशाओड देवच जीडीप कह दें देयां. जा कॉल आम दनी दे होर पमाननेयां दवारा इन्हों माप्या जानता हुआ. अपनी सरुपक्खी दौलत दड़ा विकास कर दियां जी ओवराल वेल्थ ठीक है जी? प्लिटिकल इंडिकेटर्स प्लिटिकल इंडिकेटर्स इंक्लिवड मैजर्स फर प्लिटिकल पार्टिस्पेशन, civil liberties and human and labour rights, and the measures which reflect the progress of the countries. If the political system of any country is corrupt, no country can progress or develop properly. The political structure of any country should be strong enough to control the obstacles which create hurdle in the path of development of the country. It is only possible if the political leaders will act as public servants and help the nation to grow. प्लिटिकल इंडिकेटर्स अपहने डिसकस कीता, जीन्मपाँ प्लिटिकल स्यासी सूचक के दनने, जीटे स्यासी सूचक का देवेच्च, स्यासी हिस्सेदारी, नागरिके जादी, प्लिटे मनुक्री, मिजदूर्दकार अट पमान्ने यांजडे स्यासी आज़े ड्रक्की नू दरसाओ देने, जो किसे डेशे डेख देष देश क कॉण वाल मुणे या रकावत, प्यावत रोक्तावन दे लेई, किसे भी देश दरड सेयां सीटा चावा प्रिटीकल सेस्टम मा बहुत मिल्बूत होना चाहिए ते ए सर्फ ताही संबवा जे उत्थों दे जडे प्रिटीकल आगूने उत्थों दे जडे ओ जन तक सेवादार वजों काम कारनगी देश दा विकास करनदेवेच वी सहयता करनगी democracy and development democracy is a process and development is the outcome democracy has a positive impact on economic and social development of a country through most indirect channels the channels include policy certainly political stability establishment of rules and protection of rights, promotion of education, the ability to promote private capital and reduction of inequality. India is the world's largest democracy. In its democratic structure, it moves towards social equality, secular principles and citizens' participation along with extensive educational reforms, which have allowed India to conduct with economic development. लोकतंतर ते विकास, democracy and development. लोकतंतर एक प्रकिरेया है ते विकास अधा उधा उधावत पादा, लोकतंतर प्रवाव जाडातर सिद्दे चैनल रही देश दे आर्थिक ते समाजिक विकास ते पहिंदावा. ते इनना साधना दे विच्चे जडा नीत नर्दा आर न, राय नि नेजमा दी स्थापना, अधिका अरांदी सरख्या, सिख्या दा परचार, निजी पूजी नू वदाउना, ते समानता नू दूर करना, डियानिक्वल्टी नू दूर करना शामला है दी विच्चु, ते पा अरत दुनियां दा सब तू वड़ा लोगतां तरा जमें अपसारे जान दियां इदा समाजिक समानता ता रमनर पेख सदांता ते नागरिकां दी पाक गिदर दी नाल वे आपक सुधा अरांदी प्रक्रियावल वदना ऐस दी आर्थिक वकास नू दर्सांदा है ते अगला पॉइंट है जी अपना Cultural Development Cultural attitudes towards achievements have a position effect on economic growth and development. Sometimes it is also possible that certain cultural beliefs and values of the people could also hamper the economic development to overcome and avoid these obstacles created by culture in the way of national government. There is a need to bridge a gap between the formal system of education and the country's rich and varied culture traditions. The cultural attitude should be combined with new modern scientific attitude for the national development. सब्यचार कर विकास ते प्राप्तियां दा बहुत ही ज्यादा प्रवावाव पहिंदा. वाजी आर्थिक वास दे उपर जड़ा अपना सभ्याचार करवाईया ते दिया प्राप्तिया नेड़ा उता बहुत ज्यादे प्रवाव हुंदा कई वारा पाई भी देख दिया कि लोग कांदे को सभ्याचार कड़े विश्वास ते कधना कीमतां भी आर्थिक वास दे पाड़ावा उन्हों दूर करन दी बहुत जादा लोड़ा ते कौमे विकास लिए नमें ते आदन का वग्यान करवाईये नाड़ा सभ्याचार करवाईया जोडन दी लोड़ा ठीका जी सो ए अपने डिसकस की तेड़ा ओ कल्चरल डवलमेंट अगली स्लाइड ते तूर्थ अनेस्टी लव सेंप्थी और यॉपरिशन दन अउनल अफील फीलिग और वाटर हुड अंड लव और कंट्री अन कांट्री में जी डवाईये नाशनल डिवलमेंट विच विल फृदर कंट्री वृट इन दी नेशनल डिवलमेंट जी नमेंट अचार प्र डिव नागरिकां दा नैतक च्रितर उच्छे अगना दे ते उनना कोले सच इमानदरी प्यार हमदर्दी सह योगा दी नैतक मुलने तब पाइचारी दी पावना थे देश देश वासियां प्रती प्यार दी पावनानों लोग कांच पैदा कीते जा सकता जीदे नड देश दी तरक क national interests. To promote national progress, it is essential that all citizens of the country give priority to national good over their own interest. In other words, national interests should prevail over personal interest. The past history of our nation is a record of sacrifices for freedom, integrity, security and honor of nation. Such qualities of sacrifice, service, patriotism and nationalism should be developed in our children who are the citizens of tomorrow. Education alone can do it through its various activities and program. आपराश्ट्री आपर दिस्कस कार रहे हैं जी. रास्ट्र दी प्रागती नों पर फ्लत करन दे ली यह बहुत है जिरूरिया कि देश दे सारी नागर कावदे आवदे निजी हित्तान कपास से राखके देश दे हित्ता नों तर जीदेन. दूजे शावदा दे वेचे वी निजी हित्ता तो वद रास्ट्री हित्ता वलते आंदिना चाहिदा. जड़े सिटीजन्स ने. साठी बच्चे इचे अगली इस्लाइड वाल. नेशनल दीस्प्लेन. नेशनल दीस्प्लेन is essential for the growth and development of a country. एदूकेशन प्रमोट्स नेशनल देस्प्लेन. इंडिया इसफ्री कंट्री. टो मैंतेन इस व्रीडन. National discipline is a must Hence, our educational system should be shaped in such a way that Desirable feelings and healthy emotions promoting national discipline at all levels Should be included in all the citizens of the state रास्टी इंशाशन दी गल कर रहे हैं आपा किसे भी देख देव कादरी सब तो बद जरूरी है रास्टी इंशाशन दा हुना सिख्या रास्टी इंशाशन नो उत्साहित कर दिया पार्त एक जहाँ देशा आपनी अजाद्धी के एम रखन ले इनू रास्टी इंशाशन दी पालना करनी चाहिए दिया एसली साथ दी विद्यक परनाली नो अजहे तरीक के नाड़े टालना चाहिए दावा अगला पॉइंट है अपना सप्लाई ओफ स्किल्ड मैं पालना चाहिए दिया पालना चाहिए दिया पालना ते तांद्रस्ट पालना पालना पैदा कीतिया जाना अचाहिए पस्पिली छू चूपी के टाहिए पॉची चाहिए- बटाव ए प्टै क क्या ह scripture benे तांद्रस्टट स्ट्डश्टर झाय पालना पॉश्बर्णे हो आपलना ते राहिए प्सकेष्म क्या पालना चाहिए of artisans suitable to all levels of production. हुनरमंद मनुखां दी मनुखी ताक्त सप्लाईय अप आधे बाड़े गल कर रहे हैं स्प्लाईय ओफ स्किल्ड मैन पावर देश दे लोकां दा जीवन पदर फेरी उच्चा हो सागदा जदो देश देवाच दी लड़ीन दीपो अतक्सम्रिदी ते वित्ती विकास अजड़ाओ हो रहा हो तुँँदा ये उद्वन सांबव हो सागदा जदो देश दे वद तो वद लोकां नू तक्नीक की ते हुनर दी सिख्यत दी जावे नतलो लोकां नू टेक्निकली स्टाउं कीता जावे उननने स्किल लड़ी उड़ी डवेलप कीती जावे सर्फ सकलाई प्रापते हुन्दरमांद मनुकी ड़ी शक्तिया खुशाल लीते जो को तरक्की लिया सकतीया जी देना लोकां दे रहाण स्टाउं दी पदर्च भी वादा हुगा ते सिख्य यो साधना जो सारे तरह अंदे यो तुपादन तयार कर लिए टॉक में कारी कर पैदा कर सक दिया सिख्या दी इंपोर्टेंस बहुत जादे आपा देख रहे हैं सारे पॉइंट से बच्च भाद इसकस कर रहे हैं सो अगली स्लाइड वाल बाद दे आपा इंप्रूविंग क्रोस कुल्चरल अंडरस्टेंडिंग एंड एप्रेशेशन अंतरास्ट्री डेडी सब्या का सम्झ दे बच्च सुदार करना अपा उदी कल कर रहे हैं जी दे चाँ अंतर सब्याचार का सम्झ दे बच्च सुदार करना अपा उदी कल कर रहे हैं जी दे चाँ इन इंडिया, the national development has to be based on the sound foundations of cross-cultural understanding and aspirations rather than sentimental attachments to one's own glory of the heritage of one's own culture from this point of view, researchers and studies in India on intercultural understanding and intergroup education are a greater necessity for affecting national development along with the development of sentiments the curriculum of schools and colleges have to reflect the harmonious blending of cross-cultural influences अपा गल कर रहे हैं अंतर सब्याचार का सम्झ दे बच सुदार दी पार्ते वेचेडा राश्ट्री विकास सर्फ अपने 27 दी विरास्दीना जुड़े पामादी थां ते अंतर सब्याचार का सम्झ ते एते सनमान नल जुड़े हैबा सर्फ मातलब के अपने सब्याचार दी गाली नी है जीए च एस नजरीतो देख्खया जावी ता पार देवेच्च कौम्मे विकास नूं प्रवावित करन वाड़े अंतर सभ्याचार ते अंतर समुव सिख्या दे नालनल पावनमा दे विकास ते भी बहुत अधियां ते खोज करन दी लोड़ा स्कूलां ते काल जान देवेच्च पाठ करम ओदे वेच्व बीड़ा अंतर सभ्याचार दा जोजनावत त्रिगिनल ताल मेल कीता जना चाहिदावा क्रोस काल्चरल अंडरस्टेंग दी लोड़ा हर एक पाठ करम देवेच्च करी कलम देवेच्च स्कूलां काल जान देवेच्च ओदेच्च भी ताल मेल कीता होना चाहिदावाची अगला पॉएंट आपा डिसकस कर देंजी Modernization of Indian Society Modernization is an important aspect of national development The nation must fall in line with the scientific progress of the world and march ahead of it The nation must take advantage of world's scientific advancement and introduce new technologies into its own scientific and technological institutions Modernization in Indian Society मतलो पार्ति स्माध देडा अधनु की करना ओधी गल है कि ऐस पोईंट देवच कीती हुई और दुनिया की करना देडा रास्टीव कास दा महत्त पूर्ण प्रेलू है गावा Modernization देशन दुनिया दी वगयानक तरक्की देना कादम मलाके चलना चाहिदावा ते एतों अग्या निक्न दा जतन भी हो सकेता करना चाहिदा दुनिया दी वगयानक ते तक्नीक की तरक्की दा फैदा भी लेना चाहिदावा ते अपनिया वगयानक ते तक्नीक की संस्थावान दे वैच्च नमिया तक्नीक कानू पेश करना चाहिदावा Modernization दी गल्ला जी अगला पॉइंट है जी अपना Secularism अगली सरे दिते चाल दिया है पना Secularism The meaning of the word secular is a republic having equal respect for all religions सारितार मानू ब्राबरसन मान दी गल्ला In the largest democracy like India there are people of multiple religions and if all the people from different religions do not respect each other's religion then a big problem will arise and everybody will be arise and everybody will be the view that he should care for development of his own religion different religions one country is a precondition for national development so secularism contributes a lot in the national development secularism secularism तुपाव उपार्म पाथ लेने है भी कोई भी तार्म मेंगा पाख पाता जटाव नहीं है उधी कल कर्दें अपा ता अर्मन पाकशावद्दा अर्थ है उज़ेहा इसाुन गंडाजी इस सारी तारमाद एकोजा शनमान हाना पार्थवर्गे वट्डे लोक तिर में अपने कारम द ने रेंगे? रास्ट्री विकास दी एक पूर सासराद में ऑपना देश मैं दोधीयो वगास न स्ल्मय सोंपने यवि जे असी किसी तार मनु लेके दूजी तार मुदस नमा नहीं करांगे अपनी तार मनु पर लेके जनुए ता देश अड़ा विकास नहीं कर सक्था अपां अगले पॉइंट वाल जो अपना लास्ट पॉइंट अजीदा वदीवल वाद्यां लो मिएफ विए इननने अटी तार लोगी तार मुद दिया नहीं कि मातलब अझीदी सम्लड झाल व्यिका लेके ल मिएबेब इस इनन अप्र लेफ्य है कि अम्तर इसेप्वेश फ्यौशिन द्विश दियर थास्य कि वद्ष तारा मुदस आटनेश वे हां शोड टे कि single country cannot develop, we have to depend upon other countries to satisfy our needs. No country can live in isolation, if it does, so the country will remain backward and cannot develop in any aspect. मेंतर रास्ट्री समिदी गल करदे yamaag, जे अपने रास्ट्री, पद्दर ते स्वयवएक्सत हो गया, ताही अंतर रास्ट्री एक्ता थेवेशवशानती यह ब्रशुहाएदी वकास haar सकूगा महात्तपूर्ण गाले चेया के अंतरस्टी वपार्द वारा कोई देश आप दे अध्योगत निकी खेत्रा देवेच अग्येवाद सकतावा जे दूज्य देशनल संचार जान तकनीकी लेंड देण देविना कोई वी देश आजड़ा उत्रक्की निगार सकता या पन नहीं कर सकूगा सो इदे नाली जड़ा अपना अजड़ा लेसन आजड़ी कलास हो खातम हों दिया उमीद करदा मां के तो आन्नों ये लेसन आजड़ा सामझा आगया होगा ते होन अपना मिलांगे अगली कलास जीदेच अपना रोल अफ एजुकेशन इन नेशनल डवल्म ने उनना दा पालन कर दे करांच राना साब ने ते त्यारी करनियां जे कुई प्रॉल्म है तापा अगे डिसकस कर दे रहांगे थेंक्यू सो मच